स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel BS online study में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में UP BORD RESULT कब तक आ सकता है इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों यह जो न्यूज़ है यह न्यूज़ आज तक से हमें मिली है। तो दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लोगों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाली बटन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों यह जो रिजल्ट, ये जो वीडियो है ये कक्षा 10 और 12 वालों के लिए है। दोस्तों ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है UP BORD के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों वीडियो में दिखाया जा रहा है कि UP BORD कब तक आ सकते हैं 10वीं 12वीं के परिणाम, ये है अपडेट। तो दोस्तों अपडेट जो है आपका नई दिल्ली से आज तक डॉट इन पे जो है 10 मई 2020 का आया हुआ है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। दोस्तों देखिए इसमें बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश बोर्ड की परीक्षा कक्षा 10वीं और 12वीं बोर्ड की परीक्षा का परिणाम का इंतजार छात्र बेसब्री से कर रहे हैं। वहीं राज्य के उप मुख्यमंत्री जो दिनेश शर्मा ने कहा है कि परीक्षा के परिणाम जून में जारी किए जाएंगे। उन्होंने बताया उत्तर प्रदेश बोर्ड की 10वीं 12वीं परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन जो है 5 मई से शुरू हो गया है। बता दें परिणाम को लेकर आधिकारिक वेबसाइट U P result dot N I C dot in पर कोई जानकारी नहीं की गई है। मूल्यांकन के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का खास ध्यान रखा जा रहा है। मूल्यांकन के लिए कई केंद्र बनाए गए हैं जहां पर तकरीबन 1200 परीक्षकों द्वारा कापियां जांची जा रही हैं। कितने परीक्षकों द्वारा दोस्तों? तो 1200 परीक्षक जो है UP BORD का कापियां जो है चेक कर रहे हैं। और ये मूल्यांकन जो है 5 मई से स्टार्ट हो गया। कब से स्टार्ट हो गया दोस्तों? 5 मई से। तो दोस्तों इसमें दिया है कि आपको बता दें UP BORD की सचिव नीना श्रीवास्तव ने 1 मई 2020 को कहा था कि 3 करोड़ से अधिक उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन किया जा रहा है। कितने करोड़ दोस्तों? तो 3 करोड़ से अधिक जो है पुस्तिकाओं का जो मूल्यांकन किया जा रहा है। UP BORD परीक्षा 2020 के लिए लगभग 56 लाख छात्र उपस्थित हुए थे। तो दोस्तों कैसे हो रही है मूल्यांकन की प्रक्रिया, थोड़ा सा इसके बारे में देखेंगे। तो दोस्तों उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने बताया UP BORD की परीक्षाओं का मूल्यांकन वर्तमान में ग्रीन जोन क्षेत्रों में हो रहा है। जिन केंद्रों में शिक्षक कापियों का मूल्यांकन कर रहे हैं उनको नगर पालिका की तरफ से 2 बार सैनिटाइज कराया जा रहा है, साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा रहा है। वहीं सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए गए हैं। इसके साथ ही हर कमरे की निगरानी सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से की जा रही है। तो दोस्तों जो कॉपी है वो बहुत ही विधिवत तरीके से जो है चेक की जा रही है। तो दोस्तों चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या दिया है कि सुरक्षा के लिए शासन की तरफ से पुलिस बल लगाया गया है और कोरोना से सुरक्षा की दृष्टि से सबके लिए मास्क और सैनिटाइजर उपलब्ध कराए गए हैं। यूपी बोर्ड परीक्षा 2020 के परिणाम घोषित होने के बाद छात्र आधिकारिक वेबसाइट पर नतीजे देख सकते हैं। नियमित अपडेट के लिए छात्रों को सलाह दी जाती है कि वह आधिकारिक website U P M S P dot E D U dot in और U P result dot N I C देखते रहें। यूपी बोर्ड की सचिव नीना श्रीवास्तव ने बताया था कि मूल्यांकन प्रक्रिया 25 मई 2020 तक समाप्त होने की संभावना है। जो मूल्यांकन की प्रक्रिया है दोस्तों 25 मई को जो है लगभग समाप्त हो जाएगी। कितने मई को दोस्तों? 25 मई को जो है आपकी कापियां पूरी पूरी जचने की संभावना है। इसके बाद परिणाम जारी किए जाएंगे। इसलिए दोस्तों हम उम्मीद कर रहे हैं कि बोर्ड जून के पहले सप्ताह तक कक्षा दसवीं और बारहवीं के परिणाम जारी कर सकता है। तो दोस्तों कक्षा दस के जो दसवीं और बारहवीं के जो बच्चे हैं उन सभी लोगों का जो रिजल्ट है वह जो है रिजल्ट इन लोगों का मान के चलिए कि आप जून के जो है पहले सप्ताह में जो है जारी किया जा सकता है। तो कब दोस्तों? जून के फर्स्ट सप्ताह में, फर्स्ट वीक में इन सभी लोगों का रिजल्ट आने की संभावना है। दोस्तों अब अगली कोई अपडेट आती है तो आप लोगों को सूचित किया जाएगा। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगले अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।